बिस्मिल्ला रह्मान रहीम, अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, वेरी टेस्टी एंड वेरी यमी, माउट वाट ड्रिंक, काजर एंड आलो की सब्धी के साथ आजिन हैं, आएए इसमें बनाते हैं और खाते हैं सबसे पहरे एक पैन में एक मिडियम प्यास काट के डाल दीजिये और एक टेबल स्पून और में कोल्डन ब्राॉन होने लगे तो इसमें अदर्ग और लेसन कूर डाल दीजिये और अच्छी तरा से मिक्स कर लीजिये अब एक चमच सुर्फ मच का डाल दीजिए और इसको इसी प्यास और अद्रत लेसन के साथ अच्छी तरह से भून लीजिए और साथ में दही डाल दीजिए दही को अच्छी तरह मिक्स कर लेने के बाद अब एक चमच अजवाइन लेके उसे कब पानी में डालिए और उसको अच्छी तरह से वाश कर लीजिए और फिर एक स्टेनर के मदद से उसको स्टेन करके अपनी गाजर की सबजी में एड़ कर दीजिए इससे गाजर का टेस्ट बहुत अच्छा बनता है और बड़े शोग से छोटे बड़े सब खाते है एक गलास पानी भी साथ में एड़ कर दीजिए ताके मसाला नीचे नहीं लगे क्योंकि हमने आइल बहुत कम डाला है अब इसमें टमाटर डाल दीजिए एक बड़ी टमाटर जो हमने काट के डाल दी है अब इसको कवर करके दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे ताके टमाटर अच्छी तना से कल जाए मसाला अच्छे से भून चुका है अब इसमें आदा किलो काजरें और दो द्रम्याने आलू काट के डाल दीजिए और इसको कवर करके कमस कम 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए ताके ये हलकी आग पर अच्छी तरह से पक जाए चाहे तो अंदर हाफ ग्रास पाने डाल दीजिए ये आफ्टन है आप चाहें तो ना डालें गाजरें और अलू अच्छे तरीके से कल चुके हैं अब इसमें सबस मच्चें, सबस लेसन और धनिया डाल दीजिए और इसको दो मिनट के लिए दुबारा से कवर कर दीजिए तार के दनिया और मच्चे जहें उनके इची तरह से खुश्भू भी अंदर आ जाए और मच्चे जो है वो पक जाए प्राइब जो कि एफोल ले हैут तरह जोद्गेन भयाह जो हमारा सालन रड़ी हो चुका है येकीन की जिए ये सालन बच्चे भी बड़े शोक से खाएंगे आप इस तरह से बच्चों को काजर आलू बनाके खिलाएं वो ज़रूर पसंद करेंगे चले आईए बिसको डेश आउट करते हैं और आपको बताते हैं कि हम वेट लॉस में कित चाहे खा सकते हैं ये हेल्दी लाइस्ट्राइल है साथ में एक छोटी सी रोटी आपको बता चुकी है कि आपके पाम साइस के मताबिक पेड़ा हो उसकी एक छोटी सी रोटी बना रीजिए दो आलू रख लीजिए क्योंके आलू भी काब्स हैं और हमारी रोटी में भी आज रेने के अपना सालन इंजोई करेंगे प्लीज दाइक शेर एंड सब्सक्राइब हैल्दी खाईए और हल्दी रहें कीप पाचिंग